आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question में पूछा हुआ है Mendeleev ने करेक्ट की थी atomic weight किस एलिमेंट का, बेरिलियम, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या क्लोरीन। तो देखो Mendeleev कौन है, Mendeleev को हम इससे जानते हैं कि he is known as the father, father of the modern periodic table, father of the modern periodic table हम किसको बोलते हैं, Mendeleev को, ठीक है ना। उसके बाद मैं क्या बोल सकती हूँ कि Mendeleev ने किस किस एलिमेंट की करेक्शन की थी और वो क्यों की थी। हुआ क्या था कि हमारी जो पूरी periodic table है उसमें Mendeleev ने करेक्शन की थी बेरिलियम की, बेरिलियम की दैट इज बी ई, और हमारी किस बहुत सारे एलिमेंट्स की की थी, इंडियम, गोल्ड, प्लैटिनम। तो ये कुछ एलिमेंट्स हैं जिनकी करेक्शन की थी। क्यों की थी? एक्चुअली पहले बेरिलियम का atomic weight कितना लिखा गया था टेबल में, atomic weight was written to be 13.5। पर हम Mendeleev ने क्या किया, Mendeleev ने एक फॉर्मूला दिया कि जो atomic weight होता है, जो atomic weight होता है किसी भी एलिमेंट का, वो क्या होता है, equivalent weight multiplied with its valency. तो ये 13.5 से करेक्ट होके कितना कर दिया था, ये करेक्ट करके कर दिया था 9। तो हमारा atomic weight बेरिलियम का क्या रहता है यहाँ पे 9, ठीक है। और इंडियम का भी मैंने आपको बताया, इस ये कंसेप्ट यूज किया था कि एटॉमिक मास को हम atomic weight को इसी फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर ऑप्शंस में हम चेक करें कि कौन सा इनमें से Mendeleev ने करेक्ट किया था, तो फर्स्ट ही ऑप्शन बेरिलियम गिवन है, तो वो हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। और मैंने आपको बताया कि एटॉमिक मास को in place of the atomic mass उसने किसको इंपॉर्टेंस ज़्यादा दी थी, Mendeleev ने एटॉमिक नंबर को, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, बेरिलियम, और फिर उसको करेक्टली periodic table में प्लेस कर दिया था, ठीक है। Thank.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।